हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने ही चैनल पे। हम बात करने वाले हैं जो आज England women versus India women के बीच में जो आज ये फर्स्ट टी ट्वेंटी मैच खेला जाएगा, इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो दोस्तों ये मैच आज रात साढ़े ग्यारह बजे से river side ground Chester le Street में खेला जाएगा। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप सब लोगों से एक रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, अगर आप लोगों को वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ मेरा टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर लें, क्योंकि टॉस के बाद जो मेरी फाइनल टीम होगी वो आपको मेरे टेलीग्राम पर ही मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं Pitch report से। इस पिच की बात करें दोस्तों तो इस पिच पे इस पिच पे वुमेंस टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के अभी तक टोटल दो मैच खेले गए हैं, जिसमें से आप देखेंगे तो दोनों के दोनों मैच बैटिंग सेकंड करने वाली टीम ने ही वॉन की है। एवरेज स्कोर की बात करें तो इस वेन्यू का इक्यासी का रहा है जो दो मैच खेले गए हैं, पर वुमेन के मैच में उतनी ज़्यादा Pitch report मैटर करती नहीं है दोस्तों। तो आप लोग एक बैलेंस विकेट मान के ही टीम बनाना तो आपकी एक अच्छी टीम बन पाएगी। अब जो अगर आप फिर भी देखना चाहें तो आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद दो मैच खेले गए, अगर आप उसका स्कोरिंग पैटर्न देखेंगे तो यहाँ से दोनों के दोनों मैचों में डेढ़ सौ के बिलो ही स्कोर बनाए, तो आप ये चीज़ देख के चलना। मेरे हिसाब से इस मैच में भी आपको 130 140 के आसपास स्कोर बनना चाहिए, जिस हिसाब से दोनों टीमों का बैटिंग लाइनअप है। हम यहाँ से बात करें इंग्लैंड वुमेन की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में, तो यहाँ से Danielle Watt, Sophie Dunkley open करेंगी, उसके बाद एलिसा कैप्सी आएंगी, मिया ब्यूचर आएंगी, एमी जॉन्स कप्तान और विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, क्योंकि नेटलास इस बार नहीं खेल रही हैं तो यही कैप्टन कप्तानी यही करेंगी। उसके बाद यहाँ पे ब्रॉयनी स्मिथ है, सोफी एक्लिस्टोन है, कैट क्रॉस है, सारा ग्लेन है, ईजी वोंग है, लॉरेन बेल है। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन रहने वाली है। अब दोस्तों अगर इनमें से कोई खेलता है तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा Telegram Channel ज्वाइन कर लेना। अब यहाँ से बात करते हैं इनके प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में। तो दोस्तों आपको यहाँ से हर एक प्लेयर का स्टार्ट्स मिल जाएगा, तो अगर आप लोग चाहें तो आप लोग स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, तो आपको टीम बनाते समय बनाते टाइम काफ़ी हेल्प मिलेगी। तो अगर आप लोग चाहें तो यहाँ पे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी मैं आपको शॉर्ट में समझा दूंगा। अब यहाँ से बात करते हैं प्लेयर स्टार्ट्स के बारे में। तो यहाँ से एमी जॉन्स विकेट कीपर बल्लेबाज हैं, बाईस का एवरेज रखती हैं, इंपॉर्टेंट प्लेयर है। रिसेंट फॉर्म भी अगर आप देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी इनका काफ़ी गजब रहा है, चवालीस अड़तालीस। उस उसके बाद अगर तीन मैच देखेंगे तो कुछ खास नहीं किया, पर उससे पहले दो मैचों में काफ़ी अच्छा स्कोर किया है और इनकी इंपॉर्टेंट प्लेयर है। उसके यहाँ पर डैनियल what है, इक्कीस का एवरेज रखती हैं, एक सौ बत्तीस मैच की पैंतालीस इनिंग में बैटिंग सॉरी बॉलिंग भी कराई है, जिसमें चवालीस विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो ये एक हिट और मिस टाइप के प्लेयर हैं। रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं है पाँच मैचों में, पर अच्छी प्लेयर है, हेड टू हेड में रिकॉर्ड भी काफ़ी अच्छा रखती हैं, तो ये भी इनकी मेन प्लेयर हैं। उसके बाद यहाँ पर सोफी डंकली, इनका भी स्टार्ट्स अगर आप देखेंगे तो अच्छा स्टार्ट्स रखती हैं, अभी बीस का एवरेज है, आप इनका रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो अभी जो द हंड्रेड के मैच खेल के आ रही है आप उसमें देखेंगे तो उनचास, अड़तीस, आठ, छब्बीस तो अच्छा खासा स्कोर किया है जो चार मैच खेले हैं लास्ट के। उसके बाद मिया बहुचन है तो ये एक एवरेज प्लेयर है, सोलह का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो उतना खास नहीं रहा है, चार मैचों में सिर्फ एक ही मैच में अच्छा खासा स्कोर किया है। उसके अलावा अब यहाँ से बात करें ऑलराउंडर की तो यहाँ से नटेला सिसिवर खेलेंगे नहीं दोस्तों, तो इनको आप लोग मत लेना, इनको रेस्ट दिया गया है। तो अगर ये खेलती तो कैप्टनसी के लिए भी मस्ट पिक रहती, पर ये खेलेंगी नहीं तो अभी हम बात नहीं करते हैं। उसके यहाँ पर नीचे बात करें एलिसा कैप्सी की तो सात मैच खेले इन्होंने, छः इनिंग में 160 रन, 26 का एवरेज है। सात मैच की पाँच इनिंग में एक विकेट भी है। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का रहा इनका द हंड्रेड में, तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाली है। उसके बाद ब्रायनी स्मिथ ने भी काफ़ी अच्छा किया द हंड्रेड में, पर यहाँ पे ये मिडिल ऑर्डर में, सॉरी दोस्तों नीचे बल्लेबाजी करेंगी तो उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगी, पर आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो अच्छा खासा रहा है। अगर ये ओपन करती हैं तो फिर ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। आप इनका करियर देखेंगे तो पाँच मैच खेले अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल के, पाँच इनिंग में अट्ठाईस रन है, सिर्फ पाँच का एवरेज है। प्लेयर तो दोस्तों इंपॉर्टेंट है, पर ये इनकी बैटिंग यहाँ पे काफ़ी नीचे आएगी, तो इसलिए मैं बोल रहा हूँ आप लोग इनको जीएल में ट्राई जरूर कर लेना। रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा है, अगर ओपन करती हैं तो फिर ये स्मॉल लीग के लिए भी अच्छी ऑप्शन रहेंगी। यहाँ पे पाँच मैच की दो इनिंग में बॉलिंग कराई जिसमें अभी तक विकेट नहीं मिला इनको इंटरनेशनल में। उसके बाद हम यहाँ पे बात करें बॉलिंग में तो यहाँ से लॉरेन बेल काफ़ी अच्छे फॉर्म में थी, ये द हंड्रेड खेल के आ रही है, उसमें आप देखेंगे इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी गजब का रहा है। और इनका अगर टी ट्वेंटी की बात करें तो अभी इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल कोई मैच नहीं खेला इंग्लैंड के लिए, तो ओडीआई में आप देख सकते हैं दो मैच खेले हैं, दो इनिंग में एक विकेट है। पर आप रिसेंट फॉर्म देखेंगे द हंड्रेड में तो काफ़ी अच्छा रहा है, तो इनको मौका मिल सकता है। उसके बाद यहाँ पे कैट क्रॉस है, तो ये इनकी इंपॉर्टेंट बॉलर है, तेरह मैच की तेरह इनिंग ग्यारह विकेट। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो ठीक ठाक रहा इनका। उसके बाद यहाँ पे सोफी एक्लेस्टोन है, तो ये इनकी मेन प्लेयर है, उन्नीस का एवरेज, अट्ठावन मैच की बीस इनिंग एक सौ इक्यावन रन है, तो बल्ले से भी रन बना लेती हैं ये। अट्ठावन मैच की सत्तावन इनिंग में अठहत्तर विकेट है। रिसेंट फॉर्म इनका देखेंगे तो काफ़ी गजब है। सारा ग्लैन की बात करें तो प्लेयर ये भी इंपॉर्टेंट है, पर इनका रिसेंट फॉर्म अगर आप देखेंगे तो लास्ट के तीन मैचों में विकेट लेस रही हैं, जो अभी द हंड्रेड खेल के आ रही हैं। पर आप इनका रिकॉर्ड देखेंगे तो चौंतीस मैच में चालीस विकेट हैं, तो इंपॉर्टेंट है। उसके बाद यहाँ पे फ्रिया डेविस हैं, अठारह मैच पंद्रह विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देख सकते हैं ठीक ठाक रहा है, उतना खास नहीं है। उसके यहाँ पे ईजी वोंग है, सात मैच सात इनिंग पाँच विकेट, रिसेंट फॉर्म आप इनका देखेंगे तो इनका बहुत ख़राब रहा है रिसेंट फॉर्म, पर यह भी अच्छी प्लेयर है। उसके यहाँ पे फ्रिया कैंप है, छः मैचों में आठ विकेट। रिसेंट अगर आप इनका फॉर्म देखेंगे तो इनका भी उतना अच्छा फॉर्म नहीं रहा है, तो आप इनको जीएल में ही ट्राई कर लेना। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ से बात करते हैं इंडियन वुमेन की प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर के बारे में। इंडियन वुमेन की यहाँ पे हम प्लेइंग इलेवन और बैटिंग ऑर्डर देखें तो यहाँ से स्मृति मंधाना, शेफाली वर्मा ओपन करेंगी। उसका जमीया रोड्रिगोज आएंगी। आप इनके दोस्तों बैटिंग बॉलिंग स्टाइल भी यहाँ पे देख सकते हैं। उसके यहाँ पे हरमनप्रीत कौर आएंगी, कप्तान है अपने टीम की। उसके यहाँ पे ऋचा घोष हैं, दीप्ति शर्मा हैं, पूजा वस्त्राकर हैं, स्नेहा राणा है, रेणुका सिंह है, राजेश्वरी गायकवाड़ है, और मेघना सिंह है। तो कुछ इस तरह की इनकी प्लेइंग इलेवन हो सकती है। अब दोस्तों अगर इनमें से कोई खेल जाता है तो वो मैं आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा उसको लेना है या नहीं, तो आप उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लेना। अब इनके हम प्लेयर स्टार्ट्स की बात करें यहाँ पे इंडियन वुमेन के, यहाँ से दोस्तों तान्या भाटिया आप इनका देखेंगे तो सिर्फ नौ का एवरेज है। रिसेंट में सिर्फ पाँच मैच खेले हैं जिसमें एक मैच में ही बैटिंग आई है जिसमें छः रन बनाए हैं, तो ये उतनी अच्छी रहेंगी नहीं। उसके यहाँ पर ऋचा घोष हैं, इनकी बात करें तो इक्कीस का एवरेज है। रिसेंट फॉर्म अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, पर इनकी भी बैटिंग काफ़ी नीचे आएगी तो ये भी उतनी इंपॉर्टेंट नहीं रहेंगी। उसके यहाँ पे बात करें, नीचे बात करें तो यहाँ से बैट्समैन में देखेंगे तो स्मृति मंधाना मस्ट पिक छब्बीस का एवरेज रखती हैं। रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो इनका रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक रहा है, चार मैचों में एक में अच्छा खासा स्कोर किया है, पर इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ये। उसके बाद दोस्तों यहाँ से शेफाली वर्मा है, आप इनका देखेंगे तो 24 का एवरेज रखती हैं। टी ट्वेंटी में सैंतीस मैच की पाँच इनिंग में बॉलिंग भी कराई जिसमें दो विकेट है, तो बॉलिंग से कमी उम्मीद करना, बॉलिंग कभी कभी करा देती हैं। आप इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे यहाँ पे तो सोलह प्लस एक विकेट, तैंतालीस प्लस जीरो विकेट, पंद्रह प्लस जीरो विकेट, उसके यहाँ पे ग्यारह और बारह, तो ये स्कोर रहा है। तो इंपॉर्टेंट रहेंगे, ओपन करेंगे ये भी, हिट और मिस टाइप की प्लेयर है अगर वैसे बात करें तो। उसका यहाँ पे बात करें हरमनप्रीत कौर की, तो अभी आप यहाँ से स्टार्ट देख के चले, जब अपनी टीम बनाएंगे तो उसमें आपको हर एक प्लेयर के बारे में समझा दूंगा। अभी हम यहाँ पे बात करते हैं हरमनप्रीत कौर की, तो सत्ताईस का एवरेज रखती है ये, एक सौ उनतीस मैच खेल चुकी है, इकसठ इनिंग में बत्तीस विकेट भी है। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, उतना खास नहीं रहा है, पर अच्छे प्लेयर हैं। उसके यहाँ पे बात करें जमीमा रोड्रिगो की, तो उनतीस का एवरेज है इनका। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो इनका काफ़ी गजब का रहा है। अभी रिसेंट में द हंड्रेड मैच खेल के भी आई हैं जिसमें दो मैच खेले थे, उसमें आप देखेंगे तो यहाँ पे इक्यावन और लास्ट में दो में स्कोर किया, तो अच्छा अच्छी फॉर्म में है, ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके यहाँ पे सबनी मेघाना है, अगर दोस्तों ये खेलती हैं, वैसे ये खेलेंगी, अगर खेलती हैं तो आप इनको जीएल में जरूर ट्राई कर लेना, चौदह का एवरेज रखती हैं, पर इनका डोमेस्टिक में काफ़ी अच्छा परफॉर्म रहा है, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर लेना। यहाँ पे इनका रिसेंट फॉर्म अगर आप देखेंगे तो ठीक ठाक रहा है, तो जीएल की एक आध टीम में आप लोग ट्राई कर सकते हैं इनको। उसके बाद पे किरण नवगवेरे हैं, इनका आप रिसेंट फॉर्म देख सकते हैं, इनका अभी टी ट्वेंटी में कोई मैच नहीं खेला है तो इसलिए आपको स्टार्ट्स नहीं दिख रहे हैं यहाँ पे। हम यहाँ पे बात करें ऑलराउंडर की, तो दीप्ति शर्मा बाईस का एवरेज रखती हैं, छियासठ मैच की पैंसठ इनिंग सड़सठ विकेट हैं, तो ये इंडियन टीम की मेन ऑलराउंडर हैं। आप इनका रिसेंट फॉर्म भी देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी इनका अच्छा रहा है। उसके यहाँ पे पूजा वस्त्राकर है, पंद्रह का एवरेज, तीस मैच की अट्ठाईस इनिंग इक्कीस विकेट। रिसेंट फॉर्म अगर आप इनका देखेंगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं छप्पन प्लस दो विकेट। उसके बाद यहाँ पे लास्ट में देखेंगे तो कुछ खास नहीं रहा है, पर ये भी अच्छी खासी ऑलराउंडर हैं, रन्स भी कर लेती हैं। उसके यहाँ पे बात करें स्नेहा राणा की, तेरह का एवरेज इनका, तेरह मैच की तेरह इनिंग में नौ विकेट हैं। रिसेंट अगर आप इनका फॉर्म देखेंगे तो इनका रिसेंट फॉर्म काफ़ी अच्छा रहा है। उसके यहाँ पे डेन, उसके बाद दोस्तों जैसे डायलन हेमलता है, आप इनका देखेंगे तो सात मैच खेले अभी तक टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में, छः इनिंग में छब्बीस रन बनाए हैं पाँच के एवरेज से। बॉलिंग में देखेंगे तो सात मैच की चार इनिंग में पाँच विकेट हैं, तो ऑलराउंडर यहाँ पर इनको जीएल में ट्राई कर लेना अगर खेलती हैं तो, वैसे चांसेस कम है इनके खेलने के। उसके उसके बाद हम यहाँ पे बॉलिंग में बात करें तो रेणुका सिंह रिसेंट में काफ़ी अच्छा खेल रही हैं।
रिसेंट में इन्होंने काफ़ी अच्छा अपना खेल दिखाया है। आप यहाँ पे इनका रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो यहाँ से एक विकेट, चार विकेट, जीरो विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तो ये इंपॉर्टेंट रहने वाली हैं। यहाँ पे ग्यारह मैच में चौदह विकेट ले चुकी हैं, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगी। रिसेंट में काफ़ी अच्छा इन्होंने परफॉर्म किया है। उसके यहाँ पे राधा यादव हैं, आप इनका देखेंगे तो अड़तालीस मैच अड़तालीस इनिंग साठ विकेट, रिसेंट फॉर्म भी अगर आप देखेंगे तो अच्छा रहा है। उसके बाद यहाँ पर राजेश्वरी गायकवाड़ है दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पर इनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है। यहाँ पे सैंतीस मैच में पैंतालीस विकेट हैं। रिसेंट फॉर्म देखेंगे तो एक विकेट, जीरो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट और काफ़ी लंबे टाइम से ये स्ट्रगल कर रही हैं। तो रिसेंट फॉर्म इनका भी उतना अच्छा नहीं रहा है, पर प्लेयर इंपॉर्टेंट रहेंगी, इंडियन टीम की मेन बॉलर हैं। उसके यहाँ पे मेघना सिंह है, पाँच मैच की पाँच इनिंग में तीन विकेट, रिसेंट फॉर्म आप देखेंगे तो इनका ठीक ठाक रहा है, उतना अच्छा नहीं रहा है। उसके यहाँ पे बात करें सिमरनजीत बहादुर की, छः मैच छः इनिंग एक विकेट है सिर्फ इंटरनेशनल में, पर आप डोमेस्टिक में देखेंगे तो ठीक ठाक परफॉर्म करके आ रही हैं अभी जो रिसेंट में खेला है उसमें लास्ट के दो मैच में विकेट लेस हैं, पर उससे पहले विकेट मिले हैं। तो अब हम दोस्तों बात कर लेते हैं यहाँ पे, अब हमने प्लेयर के स्टार्ट देख लिए, अब हम यहाँ से हेड टू हेड की बात करें तो यहाँ से दोनों टीम ने हेड टू हेड में 25 मैच खेले हैं, जिसमें से 17 मैच यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन ने जीते हैं, छः मैच इंडियन वुमेन ने जीते हैं, दो मैच नॉट रिजल्ट रहे हैं। तो ये रहा है। अगर आप यहाँ से देखेंगे तो इंग्लैंड वुमेन की टीम फेवरेट रहेगी, पर यहाँ पे इंडियन वुमेन भी अच्छी टीम है, तो ये इंडियन वुमेन भी जीत सकती है मैच को। अब यहाँ से बात करें हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में, तो यहाँ पे पहले हम इंग्लैंड वुमेन के प्लेयर के हेड टू हेड रिकॉर्ड देखते हैं। जब ये इंडिया के खिलाफ खेलते हैं तो क्या करते हैं, तो आप यहाँ से देखेंगे तो डेनियल वॉट सोलह मैच खेले हैं, चार सौ सड़सठ रन बनाए इंडिया के खिलाफ, बयालीस का एवरेज रखती हैं और यहाँ पे तीन विकेट भी लिए हैं यहाँ पे सोलह मैचों में। तो ये इनका रिकॉर्ड है, हेड टू हेड में अच्छा रिकॉर्ड रखती हैं। उसके बाद ब्रायनी स्मिथ ने अभी सिर्फ एक ही मैच खेला है जिसमें पंद्रह रन बनाया, तो एक मैच से हम क्या बोल सकते हैं। उसके यहाँ पे सोफी डंकली हैं, सात मैच खेले हैं, अड़तीस रन बनाए, बारह का एवरेज, तो इनका उतना खास नहीं है। उसके यहाँ पे नेटेला सिसिवर है, ये खेलने नहीं वाली हैं, अगर खेलती हैं तो यहाँ पे देख सकते हैं चौदह मैच तीन सौ पच्चीस रन, सत्ताईस का एवरेज प्लस सात विकेट भी थे, पर ये खेलेंगी नहीं। उसके यहाँ पे एलिसा कैप्सी हैं, एक मैच खेला है, तेरह रन, तेरह का एवरेज, पर रिसेंट में काफ़ी अच्छा फॉर्म रहा है इनका। उसके यहाँ पे सोफी एक्लेस्टोन आठ मैचों में आठ विकेट, सारा गिलन पाँच मैच दो विकेट, केट क्रॉस तीन मैच चार विकेट, तो ये रहा इनका हेड टू हेड में रिकॉर्ड। अब दोस्तों हम यहाँ से बात करें इंडियन वुमेन के प्लेयर का हेड टू हेड रिकॉर्ड के बारे में, तो यहाँ से दोस्तों आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे स्मृति मंधाना चौदह मैच खेले इंग्लैंड के खिलाफ, चार सौ सतानवे रन बनाए, इकतालीस के एवरेज से, तो इनका बेहतरीन रिकॉर्ड है। उसके यहाँ पे शेफाली वर्मा ने छः मैच खेले हैं, एक सौ एक रन बनाए, सोलह का एवरेज, तो इनका उतना अच्छा नहीं है। उसके जब जमीमा रोड्रिगो का अगर आप देखेंगे तो नौ मैचों में एक सौ इकतालीस रन, तेईस का एवरेज, तो इनका भी ठीक ठाक रहा है। उसके यहाँ पे हरमनप्रीत कौर हैं, चौदह मैच दो सौ अट्ठासी रन, चौबीस का एवरेज और प्लस दो विकेट भी है चौदह मैचों में, तो इनका भी ठीक ठाक है। अगर बॉलिंग कराती हैं तो फिर और भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेंगी। उसके यहाँ पे दीप्ति शर्मा है, बारह मैच एक सौ इकतीस रन, बत्तीस का एवरेज, बारह प्लस बारह विकेट भी हैं, तो इनका अच्छा रिकॉर्ड है। उसके यहाँ पे तानिया भाटिया का देखेंगे तो नौ मैचों में सिर्फ इकतीस रन, सात का एवरेज, तो इनका तो वैसे भी ज़्यादा खास रिकॉर्ड है नहीं। उसके यहाँ पे ऋचा घोष हैं, तीन मैचों में अट्ठाईस रन, चौदह का एवरेज, तो ऋचा घोष अच्छी प्लेयर हैं, पर इनको बैटिंग में उतना ज़्यादा मौका नहीं मिलता, क्योंकि बैटिंग इनकी भी नीचे आती है। उसके यहाँ पे पूजा वस्त्राकर हैं, चार मैचों में बाईस रन, बाईस का एवरेज, एक विकेट है। उसके यहाँ पे स्नेहा राणा का देखेंगे तो चार मैच तीन विकेट, पूना राधा यादव दस मैच नौ विकेट, यहाँ से गायकवाड़ तीन मैच पाँच विकेट। तो ये है टू हेड के रिकॉर्ड। अब दोस्तों हम बात करें यहाँ पे सीवीसी ऑप्शन की, इस मैच में हमारे सीवीसी ऑप्शन कौन कौन हो सकते हैं तो आप यहाँ से देख सकते हैं। यहाँ पे नेटिला सिसिबर खेलेंगे नहीं तो इनके बारे में बात नहीं करते हैं। यहाँ पे स्मृति मंधाना, एलिसा कैप्सी, दीप्ति शर्मा, हरमनप्रीत कौर, तो ये स्मॉल लीग के लिए अच्छे ऑप्शन है। अगर आप लोग स्मॉल लीग खेलते हैं तो आप उनमें इनको ट्राई कर सकते हैं। अगर आप लोग जीएल खेलते हैं तो उसमें बात करें तो यहाँ से शेफाली वर्मा को आप लोग ट्राई कर सकते हैं, जमीमा रोड्रिगो को कर सकते हैं, सोफी डंकली को बना सकते हैं, रेणुका सिंह को कर सकते हैं, डैनियल वॉट और यहाँ पे एमी जॉन्स, तो इनको आप जीएल में ट्राई कर सकते हैं, कोई भी अच्छा करके दे सकता है। तो ये कुछ ऑप्शन है। अब दोस्तों हम बात करें अपनी टीम के बारे में जो मैंने फ़िलहाल बनाई है इस मैच के लिए, पर उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरा Telegram Channel ज्वाइन नहीं किया है तो कर लीजिए, क्योंकि टॉस के बाद फाइनल टीम आपको यहीं पर मिलने वाली है। तो आप लोगों का टेलीग्राम से जुड़ना बहुत इंपॉर्टेंट रहेगा, तो आप लोग जुड़ जाइए। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे Telegram Channel का। तो चलिए दोस्तों अब चलते अपनी टीम की तरफ, जो मैंने बनाई है वो आप लोगों को दिखा देता हूँ। तो दोस्तों पहले हम लोग प्लेयर के बारे में जान लेते हैं, उसके बाद अपनी टीम देखेंगे। तो आप लोग विकेट कीपिंग में आएंगे तो आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिलेंगे। यहाँ पे एमी जॉन्स मिलेंगी, तान्या भाटिया मिलेंगी, ऋचा घोष मिलेंगी। तो ज़्यादा सोचना नहीं है, यहाँ से एमी जॉन्स को ही पिक करना है, यही मस्ट पिक रहेंगी। इन दोनों ये इन दोनों की बात करें तो ये एवरेज है। यहाँ से ऋचा घोष फिर भी ठीक है, पर इनका बैटिंग ऑर्डर अगर ये टू डाउन आती हैं तो फिर अच्छी रहेंगी, पर इनका बैटिंग ऑर्डर थोड़ा नीचे रहेगा, यहाँ पे थ्री डाउन के आसपास आएंगी। तो आप लोग इनको जीएल में ट्राई कर लेना, प्लेयर ठीक ठाक है, पर उतना ज़्यादा मौका मिलेगा या नहीं तो ये नहीं बोल सकते हम, पर ये यहाँ पे मस्ट पिक रहेंगी। तो एमी जॉन्स को ही लेके चलेंगे, ज़्यादा यहाँ पे सोचना नहीं है। उसके यहाँ पे बैटिंग की बात करें तो यहाँ से स्मृति मंधाना ओपन करेंगी, अपने टीम की मेन बल्लेबाज हैं तो मस्ट पिक रहेंगी। उसके यहाँ पे हरमनप्रीत कौर भी मस्ट पिक रहेंगी, पार्ट टाइम बॉलिंग भी करा लेती हैं कभी कभी, तो ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। उसके यहाँ पे डैनियल वॉट का भी आपको रिकॉर्ड दिखाया, हेड टू हेड में काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड रखती हैं और यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की भी मेन प्लेयर हैं, तो इनको भी फिलहाल मैंने लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बात करें तो मैंने यहाँ से फिलहाल शेफाली वर्मा को लिया है, पर आप लोग यहाँ से क्या कर सकते हैं, यहाँ पे हम थोड़ा अलग करने के लिए यहाँ पे शेफाली वर्मा की जगह पे जमीमा रोड्रिगो को भी ट्राई कर सकते हैं, ये भी अच्छी प्लेयर हैं और अभी आपको रिकॉर्ड दिखाया तो यहाँ पे जमीमा रोड्रिगो का अच्छा फॉर्म भी चल रहा है, तो हम इनको भी ट्राई कर सकते हैं। शेफाली वर्मा की बात करें तो ये हिट और मिस टाइप की प्लेयर हैं, कभी कभी हिटिंग के चक्कर में ये अपना जल्दी विकेट फेंक देती हैं, तो फिर उस केस में हम लोग इनको भी ट्राई कर सकते हैं। इनका रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सोफी डंकली का एक आपके पास अच्छा ऑप्शन रहेगा, ये भी ओपन करेंगी और ये भी अच्छी प्लेयर हैं, अभी आपको रिकॉर्ड भी दिखाया, अच्छा रिकॉर्ड रखते हैं, रिसेंट फॉर्म भी ठीक ठाक है, तो हम इनको भी ट्राई कर सकते हैं। तो ये हम फाइनल टीम में टॉस के बाद देखेंगे, फिलहाल के लिए इनको मैंने लिया है पर इनकी जगह कंफर्म नहीं है फिलहाल मेरी टीम में। उसके बाद दोस्तों नीचे बात करें तो नीचे कोई खास ऑप्शन है नहीं, यहाँ पे एस मेघना खेल जाती हैं तो आप लोग एक आध जीएल में ट्राई कर लेना, डोमेस्टिक में अच्छा रिकॉर्ड रखती हैं पर अभी टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में उतना कुछ खास किया नहीं है।
उसके बाद दोस्तों ऑलराउंडर में बात करें तो यहाँ से नेटिला सिसिवर खेलेंगे नहीं, तो आप इनको लेना मत। यहाँ पे बहुत लोगों ने लिया है पर ये खेलने वाली नहीं है, इनको रेस्ट दिया गया है तो ये नहीं खेलेंगी, तो इनको आप लोग पिक मत करना। उसके यहाँ पे बात करें दीप्ति शर्मा की तो मस्ट पिक रहेंगी, बॉलिंग बैटिंग आपको दोनों तरफ से पॉइंट देंगी, इंपॉर्टेंट प्लेयर है यहाँ पे इंडियन टीम की। उसके यहाँ पे एलिसा कैप्सी रिसेंट में काफ़ी अच्छा फॉर्म रहा है, द हंड्रेड में काफ़ी बेहतरीन फॉर्म से गुजर रही हैं ये, तो इनको मैंने फ़िलहाल के लिए लिया है। द हंड्रेड में बॉलिंग और बैटिंग दोनों तरफ से अच्छा करके दे रही थी, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद दोस्तों पूजा वस्त्राकर हैं, आप इनको जीएल में ट्राई कर लेना, अच्छी प्लेयर है ये भी, आपको अच्छा करके दे सकती हैं। उसके यहाँ पे ब्रोनी स्मिथ भी रिसेंट में काफ़ी अच्छे फॉर्म में थी, अगर ये ओपन करती हैं तो फिर ये इंपॉर्टेंट रहेंगी। अगर ये यहाँ पे लोअर डाउन आती हैं तो फिर आप इनको जीएल में ही ट्राई कर लेना, क्योंकि बॉलिंग से फिर आपको ये अच्छा करके दे सकती हैं। अगर यहाँ पे ओपन करें तो फिर अच्छी पिक रहेंगी। उसके बाद यहाँ पे बात करें नीचे तो यहाँ पे स्नेहा राणा का आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है, ये भी आपको बॉलिंग बैटिंग दोनों तरफ से पॉइंट दे सकती हैं। रिसेंट फॉर्म अगर आप दिन का देखेंगे तो रिसेंट फॉर्म भी अच्छा रहा है। उसके बाद हेमलता की बात करें तो ये एक एवरेज पिक है, तो आप इनको जीएल में ट्राई कर लेना। उसके बाद दोस्तों यहाँ से बात करें बॉलिंग की तो यहाँ पे सोफी एक्लेस्टोन, रेणुका सिंह दोनों मस्ट पिक, दोनों का रिसेंट फॉर्म भी काफ़ी अच्छा है। सॉरी दोस्तों, उसके बाद यहाँ पे कैट क्रॉस भी एक अच्छी ऑप्शन रहेंगी, तो यहाँ पे तीनों की तीनों अच्छी ऑप्शन है। अगर केट क्रॉस की टीम अगर यहाँ पे इंग्लैंड वुमेन की टीम फर्स्ट इनिंग में बॉलिंग कराती है तो कैट क्रॉस डेथ में भी आती हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगी। फिलहाल के लिए मैंने इनको भी लिया है। उसके बाद यहाँ पे मेघना सिंह का आपके पास एक अच्छा ऑप्शन है, आप इनको स्मॉल लीग में थोड़ी रिस्की रहेंगी, आप लोग इनको जीएल में ही ट्राई करना। उसके बाद मैंने यहाँ से राजेश्वरी गायकवाड़ को लिया है, रिसेंट फॉर्म इनकी उतनी अच्छी नहीं चल रही है पर प्लेयर इंपॉर्टेंट है, ये भी इंडियन वुमेन की मेन बॉलर हैं, तो मैंने इनको भी लिया है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे सारा ग्लैन का एक अच्छा ऑप्शन है, रिसेंट में क्रिकेट खेल के भी आ रही हैं यहाँ पे द हंड्रेड में, तो ये भी एक अच्छी ऑप्शन है। तो ऑप्शन बहुत सारे हैं पर फिलहाल के लिए हम सबको तो नहीं ले सकते, तो फिलहाल मैंने नहीं लिया इनको, पर ये भी इंपॉर्टेंट रहेंगी। उसके यहाँ पे बात करें राधा यादव की, तो इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है, आप लोग ट्राई करना चाहें अगर खेलती हैं तो ट्राइबल ऑप्शन रहेंगी। उसका नीचे बात करें तो नीचे कोई उतना खास ऑप्शन नहीं है। यहाँ पे आई वोंग की बात करें तो ये भी प्लेयर अच्छी हैं, पर इनका रिसेंट फॉर्म उतना अच्छा नहीं चल रहा है, तो इनके बारे में फिलहाल हम बात नहीं करते हैं। उसका दोस्तों यहाँ पे बात करें लॉरेन बेल की, तो ये भी अच्छी ऑप्शन है यहाँ पे, पर इन्होंने टी ट्वेंटी इंटरनेशनल मैचेस अभी नहीं खेले हैं, पर जो द हंड्रेड में खेल के आ रही है उसमें काफ़ी अच्छे फॉर्म में थी, दो विकेट तीन विकेट इस तरह से विकेट लिए हैं, तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। अगर खेलती हैं तो आप इन पर भी ध्यान देना, आप इनको जीएल में जरूर ट्राई कर लेना, अच्छी प्लेयर है। तो अभी दोस्तों जो फिलहाल मेरी टीम बन रही है यहाँ पे वो कुछ इस प्रकार है, जहाँ पे मैंने अपनी कप्तानी अलीसा कैप्सी को दी है, कैप्सी को दी है जो वन डाउन बैटिंग करेंगी मेरे हिसाब से। वाइस कैप्टनसी मैंने यहाँ पे दीप्ति शर्मा को किया है, चार ओवर बॉलिंग भी देंगी और हमको यहाँ पे मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी भी करके दे देंगी, तो ये इंपॉर्टेंट रहेंगे। आपके पास जो अदर ऑप्शन है वो यहाँ पे स्मृति मंधाना का एक ऑप्शन है, यहाँ पे डैनियल वॉट का आपके पास एक ऑप्शन है, सोफी एक्लेस्टोन का एक अच्छा ऑप्शन है। तो आप इन लोगों को स्मॉल लीग में भी स्मॉल लीग में सीवीसी बना सकते हैं। फिलहाल के लिए मैंने यहाँ पे अलीसा कैप्सी, दीप्ति शर्मा को किया। अगर इस टीम में कुछ भी चेंज करूँगा तो आपको अपने टेलीग्राम पे बता दूंगा, तो उसके लिए आप लोग मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर लें, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और फर्स्ट कमेंट में मिल जाएगा मेरे टेलीग्राम चैनल का। तो चलिए दोस्तों मिलते हैं फिर एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।